नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे चैनल Acharya jagendra Mishra में। पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे, 80 वर्षों बाद 30 अप्रैल को सूर्य ग्रहण, छह राशियां होंगी करोड़पति। सभी ग्रहों के राशि परिवर्तन के बाद लगने वाला है साल 2022 का पहला सूर्य ग्रहण। इन खुशकिस्मत राशि वालों को दिला देगा अपार धन, झूम उठेगा इनका मन, संपन्नता सफलता चूमेगी कदम। दोस्तों, हिंदू पंचांग के अनुसार वैशाख मास की अमावस्या तिथि पर यानी शनिश्चरी अमावस्या के दिन साल का पहला सूर्यग्रहण लगने जा रहा है। इस दिन शनिवार और अमावस्या होने के चलते इसे शनिश्चरी अमावस्या कहा जा रहा है। हिंदू धर्म में सूर्य ग्रहण और चंद्र ग्रहण दोनों का विशेष महत्व होता है। जिस दिन सूर्य ग्रहण पड़ता है उस दिन कई नियमों का पालन किया जाता है। सूर्य को पिता और आत्मा का कारक माना जाता है। सूर्य व्यक्ति के करियर, समर्पण, सहन शक्ति, जीवन शक्ति, इच्छा शक्ति, समाज में सम्मान, नेतृत्व गुण आदि के कारक होते हैं और धार्मिक दृष्टि से सूर्य पर ग्रहण लगना अशुभ माना जाता है। खास बात तो यह है दोस्तों कि इस बार 80 वर्षों के बाद 30 अप्रैल को सूर्य ग्रहण जो लगने जा रहा है, ये बहुत ही खास और महत्वपूर्ण सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है। इस दिन कई सारे दुर्लभ राजयोग और शुभ संयोगों का निर्माण हो रहा है, जिसके चलते इस सूर्य ग्रहण पर कुछ ऐसी राशियां हैं जिनकी किस्मत बहुत तेजी से चमकने वाले हैं। अब इनके ऊपर धन की देवी माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी। दोस्तों, हिंदू धर्म में सूर्य को देवता के रूप में पूजा जाता है, मगर विज्ञान के दृष्टिकोण से एक बड़ी खगोलीय घटना के रूप में इसे देखा जाता है। ज्योतिष शास्त्र के अनुसार सूर्य ग्रहण पूरे 12 राशियों पर अपना अच्छा या बुरा प्रभाव डालता है। साल 2022 में पड़ने वाले दो सूर्य ग्रहणों में से साल का ये पहला सूर्य ग्रहण 30 अप्रैल की मध्य रात्रि में लग रहा है। यह ग्रहण मध्य रात में बारह बजकर अट्ठारह मिनट पे शुरू होगा और सुबह चार बजकर आठ मिनट पे समाप्त हो जाएगा। ये सूर्य ग्रहण आंशिक सूर्य ग्रहण होगा, यानी कि इसका प्रभाव देखा जाए तो कुछ राशियों पर सकारात्मक और कुछ राशियों पर नकारात्मक देखने को मिलेगा। यह सूर्य ग्रहण मेष राशि में तथा भरणी नक्षत्र में लगेगा, इसलिए मेष राशि के और भरणी नक्षत्र के लोगों को विशेष सावधानी रखने की जरूरत है। मेष राशि में सूर्य उच्च के होते हैं, इसलिए यह ग्रहण काफ़ी खास और काफ़ी महत्वपूर्ण बन गया है, क्योंकि ऐसा महादुर्लभ शुभ संयोग 80 वर्षों के बाद बन रहा है। धार्मिक और वैज्ञानिक नजरिए से ये बहुत ही खास माना जाता है। हिंदू पंचांग के अनुसार सूर्य ग्रहण का बहुत ही महत्व है। किसी भी ग्रहण के दौरान कोई भी शुभ कार्य नहीं किए जाते हैं। पूजा पाठ, मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं। सूर्य ग्रहण में राशि चक्र की कुछ राशियों को जहां अशुभ फल प्राप्त होता है, तो वहीं कुछ ऐसी राशियां हैं जिनके लिए यह ग्रहण काफी धन लाभ लेकर आएगा। कुछ राशियां ऐसी हैं जिनके जातक अपार धन संपदा को प्राप्त करेंगे।
वैदिक पंचांग के अनुसार यह ग्रहण भारत में अदृश्य रहेगा, मतलब दिखाई नहीं देगा। यह ग्रहण दक्षिण अमेरिका, पश्चिमी अमेरिका, प्रशांत महासागर, अटलांटिक महा अटलांटिक में और दक्षिणी ध्रुव अंटार्कटिका में दिखाई देगा। ऐसे में भारत में इसका सूतक काल मान्य नहीं हो पाएगा। वैसे ग्रहण के 12 घंटे पहले ही ग्रहण का सूतक लगने पर कई नियमों का पालन और महत्वपूर्ण नियमों का पालन किया जाता है। ग्रहण से संबंधित कुछ नियमों का पालन अगर किया जाए तो काफ़ी अच्छा होता है और ग्रहण की दृश्यता अनुसार इसके प्रभाव के बारे में अंदाज़ा लगाया जा सकता है। ये ग्रहण जहाँ दिखाई देगा वहाँ के लोगों पर अपना विशेषकर प्रभाव डालेगा और वहीं उसका सूतक काल भी मान्य होगा। जैसे अमेरिका में, प्रशांत महासागर में, अंटार्कटिका में, अटलांटिक में दिखाई देगा, दक्षिणी ध्रुव में दिखाई देगा, वहाँ के नियमों का पालन जरूर करें। खासकर गर्भवती महिलाएँ जरूर करें। गर्भवती महिलाएँ तो पूरे विश्व की कर सकती हैं, क्योंकि ग्रहण कहीं पर भी पड़े इसका असर जरूर पड़ता है मानव जीव पर। लेकिन यह सच है कि ग्रहण का असर संपूर्ण पृथ्वी पर भी पड़ता है। ऐसे में धरती पर कई तरह के प्राकृतिक उथल पुथल होती है। हर जीव जंतु पर, पेड़ पौधों पर इसका प्रभाव सूर्य ग्रहण का पड़ता है। इसलिए सूर्य ग्रहण हो या चंद्र ग्रहण हो, इसके सूतक और इसके नियमों का पालन जरूर करना चाहिए। ग्रहण के समय मानस पूजन, मंत्र जाप और भजन आदि कीर्तन जरूर करें। भोजन में तुलसी का पत्ता डाल लें। गर्भवती महिलाएं चाकू, कैंची, धारदार वाली वस्तुएं ना छुएं। दोस्तों, खास बात तो है कि इस बार का यह सूर्य ग्रहण बहुत ही खास है, क्योंकि इस दिन कई सारे दुर्लभ शुभ संयोग बन रहे हैं। दोस्तों, ग्रहण के दरमियान धार्मिक दृष्टि से देखा जाए तो शुभ मांगलिक कार्य नहीं किए जाते हैं। अपने घर के मंदिर के कपाट बंद कर दिए जाते हैं और आप जब ग्रहण समाप्त हो जाए तो आप यानी कि नहाने वाले जल में आप थोड़ा सा गंगा जल डालकर नहाएं तो काफ़ी शुभ माना जाता है। हो सके तो आप ग्रहण के बाद दान करें, वस्त्र का दान करें, गुड़ का दान करें, तिल का दान करें। खास बात तो यह दोस्तों कि इस बार का यह सूर्यग्रहण बहुत ही खास है, क्योंकि 30 अप्रैल को यह जो सूर्यग्रहण लगने जा रहा है, इस दिन कई सारे दुर्लभ राजयोग और शुभ संयोगों का निर्माण हो रहा है, जिसके चलते कुछ ऐसी राशियां हैं जो करोड़पति बनने वाली हैं, धन से मालामाल होने वाली हैं। इनके ऊपर अब धन की देवी माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी। दोस्तों, जब भी कोई शुभ दुर्लभ योग बनता है उस दिन माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि कुछ राशियों पर पड़ने जा रही है। इस बार भी 30 अप्रैल को ये जो साल का पहला सूर्यग्रहण लगने जा रहा है, इस दिन सर्वार्थ सिद्ध योग और भी कई सारे दुर्लभ योग बन रहे हैं, जिसके चलते कुछ ऐसी राशियां हैं जिनके भाग्य अब चमकने वाले हैं। तो आखिर ये भाग्यशाली राशियां कौन-कौन सी है जिनके ऊपर इस बार के इस सूर्यग्रहण 30 अप्रैल को जो लगने जा रहा है, इस दिन माता लक्ष्मी जी जिनके ऊपर अपार धन संपदा लुटाने वाली हैं। आज हम इस वीडियो में आपको इन्हीं खुशनसीब और भाग्यशाली राशियों के बारे में बताने वाले हैं। तो आपसे अनुरोध है कि वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखेगा, बिल्कुल भी मिस ना करें, क्योंकि यह वीडियो आपके लिए बहुत ही खास रहने वाली है। तो चलिए शुरू करते हैं।
दोस्तों, सबसे पहली और खास जो राशि आती है दोस्तों, बता दें वो है कन्या राशि। कन्या राशि के आपको बताना चाहेंगे कि इस बार का यह तीस अप्रैल को जो सूर्य ग्रहण लगने जा रहा है, आपके लिए बेहद ही खास रहने वाला है। इस दिन माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि आपके ऊपर बनी रहेगी। धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। कार्यों में चल रही परेशानियाँ अब आपकी दूर होगी, बिज़नेस व्यापार का विस्तार कर पाएँगे, अच्छा खासा मुनाफा का पा, कमा पाएँगे। माँ भक्ति लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि के चलते अब आपकी नई नौकरी तो लगेगी, साथ ही नए बिज़नेस व्यापार की शुरुआत करेंगे। रुका व फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा और आपको समाज में मान सम्मान मिलेगा। वैवाहिक जीवन सुखमय रहेगा, संतान प्राप्ति के प्रबल योग बनेंगे, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, रुका व फंसा हुआ धन प्राप्त होगा, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। जो कार्य काफी समय से अधूरे थे वो कार्य अब आपके तेजी से होने वाले हैं। अब अगली यानी जो राशि, दूसरी जो राशि आती है दोस्तों, वो है यहाँ पर दोस्तों मिथुन राशि। मिथुन राशि के आपको अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, माता भगवती लक्ष्मी कृपा अपार बनी रहेगी। बता दें कि शिक्षा का क्षेत्र काफ़ी ऊँचा रहेगा और शिक्षा में सुधार होगा, नई जॉब लगेगी, प्रमोशन के योग बनेंगे, महत्वपूर्ण अधिकारियों से साथ अच्छे संबंध स्थापित होंगे, समाज में मान सम्मान बढ़ेगा और रुका हुआ फंसा हुआ कोई महत्वपूर्ण डील फाइनल होगा और बैंक से कोई लोन वगैरह मंजूर हो सकते हैं, लॉटरी वगैरह लग सकती है और साथ ही धन संपत्ति ऐश्वर्य में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। और बता दें कि माता लक्ष्मी कृपा से आप, आप नए कार्यों की शुरुआत करेंगे, नए बिजनेस व्यापार की शुरुआत करेंगे, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। आपके घर में अविवाहित जातकों के नए रिश्ते आएँगे, शादी ब्याह के लिए आयोजन हो सकते हैं। अगली यानी जो तीसरी जो राशि आती है दोस्तों बता दें वो है यहाँ पर तुला राशि। तुला राशि की आपको बता दें कि यह सूर्य ग्रहण आपके लिए काफी लकी रहने वाला है। भगवती माता लक्ष्मी की अपार कृपा दृष्टि बनी रहेगी, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, जमीन प्रॉपर्टी खरीदारी करेंगे, नए भवन का निर्माण करेंगे, गाड़ी वाहन का सुख प्राप्त करेंगे, अनेक जगहों से विशेष धन का लाभ होगा, रुके हुए तमाम कार्य पूरे होंगे। बता दें कि आप नए कार्यों की शुरुआत करेंगे, प्रेम जीवन में खुशियाँ बरसेंगी, प्रेम संबंध में प्रगाढ़ता आएगी, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, वित्तीय मामलों में सुधार होगा, आर्थिक संपन्नता बढ़ेगी और राजनीतिक क्षेत्र में लाभ होगा और कोर्ट कचहरी के मामलों में विजय हासिल होगी। अब अगली यानी जो चौथी जो राशि आती है दोस्तों वो है यहाँ पर मकर राशि। मकर राशि की आपको बता दें कि अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, अनेक जगहों से विशेष धन का लाभ होगा, यानी कि जो आप कमाते थे उससे कहीं ज़्यादा आप कमा पाओगे और अनेक जगहों से आपको उपलब्धि हासिल होगी। बता दें कि इस समय आपको समाज में काफ़ी मान सम्मान और लोकप्रियता बढ़ेगी। जो कार्य काफ़ी समय से अधूरा था वो माता लक्ष्मी कृपा से अब पूरा होने वाला है। यह सूर्यग्रहण आपके लिए बहुत ही विशेषकर फलदायी साबित होने वाला है। माँ लक्ष्मी कृपा से अब आप अपने जीवन में उच्च उपलब्धि हासिल करेंगे, मान सम्मान हासिल करेंगे। साथ ही बता दें दोस्तों कि आपके घर परिवार में बड़े भाई बहनों को सहयोग प्राप्त होगा, माता पिता के स्वास्थ्य में सुधार होगा, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। अब अगली यानी जो पांचवी जो राशि आती है वो है मीन राशि। मीन राशि के आपको अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी, धन संपत्ति स्तर में वृद्धि होगी, महत्वपूर्ण योजनाओं का लाभ मिलेगा। बता दें कि घर परिवार में सुख समृद्धि बढ़ेगी। बता दें कि जो अधूरे कार्य थे उन्हें पूरा करेंगे।
लॉटरी सट्टा में विशेष लाभ हो सकता है, आकस्मिक रूप से धन का लाभ होगा, रुका हुआ फंसा हुआ धन प्राप्त होगा। और अगर पार्टनर में कोई कारोबार चला रहे हैं तो पार्टनर में आपको बड़ी उपलब्धि हासिल होगी। माता लक्ष्मी कृपा से इस बार का यह बहुत विशेष कर सूर्यग्रहण साबित होगा आपके लिए। इसलिए तो कहा कि पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे। अस्सी वर्षों बाद तीस अप्रैल को सूर्यग्रहण, छह राशियां होंगी करोड़पति। दोस्तों अब आपकी किस्मत बहुत तेजी से चमकेगी। अब अगले यानी जो छठवीं जो राशि आती है दोस्तों बता दे वो है यहाँ पर सिंह राशि। सिंह राशि के जातकों अब आपकी किस्मत तेजी से चमकेगी, नई योजनाओं का लाभ मिलेगा, कई महत्वपूर्ण योजनाओं का फायदा उठा सकते हैं। विदेश की यात्राएं करेंगे, विदेशी कंपनी से विशेष लाभ होगा, पुराने मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा। साथ ही साथ इसमें अपने नए घर का निर्माण कर सकते हैं, गाड़ी वाहन सुख समृद्धि में आप इन्वेस्ट कर सकते हैं, जमीन प्रॉपर्टी इन्वेस्ट कर सकते हैं। अगर आपने पहले से शेयर मार्केटिंग में या फिर आपने ज़मीन प्रॉपर्टी में इन्वेस्ट किया है तो विशेषकर बड़ा धन लाभ हो सकता है। इन छह राशियों की किस्मत अब चमकेगी। माता लक्ष्मी का अपार कृपा दृष्टि इन छह राशियों पर बनी रहेगी। ये छह राशियां धन से मालामाल होने वाली हैं। इसलिए तो कहा है कि पैसे गिनते गिनते थक जाएंगे। अस्सी वर्षों बाद तीस अप्रैल को सूर्यग्रहण, ये छह राशियां होंगी करोड़पति। तो दोस्तों कमेंट में लिखे जय माता दी, साथ ही वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। जय सूर्यदेव।